हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं छोटी सी इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आई हूँ। स्टोरी का नाम है the blind eagle.
Blind eagle means होता है, ब्लाइंड मतलब अंधा, ईगल मीन्स बाज या गिद्ध या गरुड़, तो अंधा बाज या अंधा गरुड़।
तो चलिए स्टोरी को रीड करना शुरू करते हैं। Once there were many trees in a forest. Once means एक बार, देयर वहाँ, वेयर थे, मैनी ट्रीज बहुत सारे पेड़, इन अ फॉरेस्ट जंगल में, एक जंगल में बहुत सारे बहुत सारे पेड़ थे। A blind eagle made a hollow in one tree of the forest. A blind eagle means अंधा अंधा बाज, अंधा गरुड़, मेड मीन बनाया था, अ हॉलो, हॉलो मीन्स होता है खोखला, खोखला, इन वन ट्री एक पेड़ में, ऑफ द फॉरेस्ट जंगल के, जंगल के एक पेड़ में मीन्स एक मतलब एक घर बना लिया था उसे खोखला कर कर उस ब्ला ईगल ने, बाज ने, जंगल के किसी पेड़ में बाज ने क्या एक घर बनाया था। And lived there permanently, lived रहता था, देयर वहाँ, परमानेंटली अस्थाई रूप से, परमानेंटली मतलब अस्थाई रूप से वहाँ रहता था। मीन्स एक जंगल था और उस जंगल में ईगल बाज रहता था पेड़ में एक घर बना के अस्थाई रूप से। The tree was beside the bank of the river. The tree means पेड़, वॉज वॉज था, बिसाइड मतलब पास में, the bank of river, the bank of the river मतलब नदी के किनारे, नदी के किनारे जो पेड़ था वो कहाँ था? नदी के किनारे, मतलब नदी के किनारे के पास था, जहाँ पे ईगल रहता था, जहाँ पे बाज रहता था। Many other birds, many others मतलब मैनी मतलब बहुत, बहुत से, अदर्स दूसरे, बर्ड्स मतलब दूसरे चिड़िया पंछी, आल्सो मेड देयर, ऑल्सो मतलब भी, मेड मतलब बनाए थे, देयर नेस्ट वहाँ पे वे अपने घोंसले बनाए थे। बहुत से जो चिड़िया भी वहाँ पे अपने घोंसले बनाए थे। In the branches of the tree, branches मतलब टहनियों में, in the branches of the of that tree, sorry of that tree मतलब उसी पेड़ में बहुत से पंछियों ने भी अपना नेस्ट घोंसला बनाया था। दैट ट्री मतलब उसी पेड़ में।
दे वेयर वेरी काइंड, वे बहुत ही दयालु थे, पंछी जो थे बहुत ही दयालु थे। एंड कंसिडरेट और कंसिडरेट विचारशील, to the blind eagle, blind eagle के प्रति वे लोग बहुत दयालु थे और विचारशील थे।
So whatever they ate they gave the share to the blind eagle. So whatever means इसलिए, इसलिए जो कुछ भी, दे एट मतलब जो कुछ भी वे खाते थे, दे एट मतलब वे खाते थे, दे गेव वे देते थे, गेव मतलब देते थे, द शेयर, द शेयर मतलब बांट, बांटना, टू द ब्लाइंड ईगल, वे लोग क्या जो भी, जो भी कुछ खाते पीते थे वो शेयर कर कर, अंधे बांस से शेयर कर कर खाते थे। एज ए रिजल्ट मतलब परिणाम स्वरूप द ईगल, जो ईगल था, जो बांस था, गार्डेड, गार्डेड मतलब सुरक्षा करना, रक्षा करना, निगरानी करना, द यंग, द यंग मतलब जो छोटे, जो पंछी के छोटे फ्लेजलिंग्स, फ्लेजलिंग, फ्लेजलिंग मीन्स होता है प-, जो पंछी के छोटे बच्चे होते हैं उन्हें कहा जाता है फ्लेजलिंग्स। फ्लेजलिंग्स मतलब प-, पंछियों के छोटे बच्चे, तो उनकी वो रक्षा करता था, उनकी निगरानी करता था, मीन्स उनकी देखभाल करता था। जो अंधा बांस था उन पंछी, उन पंछियों के बच्चे, बच्चों की देखभाल करता था। बिकॉज क्योंकि the bird had to go for searching food, क्योंकि जो बर्ड्स होते थे, जो चिड़ियाएँ होते थे, जो पंछी होते थे, हैड टू गो उन्हें जाना पड़ता था, गो मीन्स जाना पड़ता था, फॉर सर्चिंग, फॉर, फॉर मतलब लिए, सर्चिंग मतलब खोजने के लिए, फूड उन्हें भोजन की तलाश में बाहर निकलना पड़ता था। इस वजह से ईगल क्या उन, उनकी रक्षा करता था, उनकी देख रेख करता था, क्योंकि ईगल, ईगल तो उड़ नहीं पा, उड़, उड़ नहीं सकता था क्योंकि वो अंधा था, वो उड़ के इधर उधर कहाँ जाएगा। इस वजह से वो क्या उन पंछियों का देखभाल करता था, निगरानी करता था। वन डे एक दिन, a dog was passing that way. One day एक दिन, अ डॉग मीन्स एक कुत्ता, वॉज पासिंग, पासिंग मतलब गुजर रहा था उस रास्ते से, मतलब उस रास्ते से गुजर रहा था, दैट वे मतलब उस रास्ते से वे एक कुत्ता गुजर रहा था। सडनली ही हर्ड, अचानक ही हर्ड वह सुना, चर्पिंग, चर्पिंग्स मतलब होता है चहचहाना, जो चिड़िया चहचहाती हैं उनके साउंड को चर्पिंग कहा जाता है। चर्पिंग्स ऑफ फ्लेजलिंग्स मतलब जो पं-, पंछी के छोटे बच्चे थे उनकी चहचहाने की आवाज़ सुनाई दी उस कुत्ते को। एंड सेड और कहा, there must be many young fledglings in the tree. There must be मतलब वहाँ पे many young fledglings in the tree, यहाँ पे अवश्य जो यंग छोटे मतलब पंछियों के छोटे बच्चे इन द ट्री मतलब इस पेड़ में अवश्य रहते हैं, मतलब उसे ऐसा लगा क्योंकि वहाँ पे उसको कुत्ते को आवाज़ सुनाई दी, मतलब उसे महसूस हुआ कि यहाँ पे पंछियों के छोटे बच्चे क्या रहते हैं। I must eat them, I must मुझे अव-, अवश्य, ईट देम मतलब मुझे अवश्य उन्हें खाना चाहिए। आई मस्ट ईट देम मतलब मुझे अवश्य उन्हें खाना पड़ेगा, मतलब मतलब उसके अंदर क्या लालच आ गई। सडनली अचानक the dog started climbing up the tree. Suddenly dog क्या स्टार्टेड कर दिया, शुरू कर दिया, क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग मतलब होता है चढ़ना, up the tree, up the tree मतलब पेड़ के ऊपर वो चढ़ना शुरू कर दिया।
सीइंग, सीइंग मतलब देखते हुए, द इमिनेंट, इमिनेंट मतलब होता है करीब, पास के, डेंजर मतलब अपने पास के खतरे को देखते हुए, द यंग बर्ड्स जो छोटे पंछी थे, चर्प्ड, चर्प्ड मतलब चहचहाने लगे, जोर जोर से क्या चहचहाने लगे, लाउडली जोर जोर से। मतलब जब देखा कि कुत्ता क्या पास में आ रहा है तो वे लोग क्या जोर जोर से चहचहाने लगे, जोर जोर से बोलना शुरू कर दिए। द ईगल जो बाज था, हु जो, the eagle who was, the eagle who was in the hollow realised everything. जो बांस था जो हॉलो में था, मतलब जो पेड़ में हॉलो बना कर मतलब उस खोखले में बैठा हुआ था, मतलब वो अपने नेस्ट में अपने घोंसले में बैठा हुआ था, रियलाइज्ड महसूस किया, एवरीथिंग हर चीज़ वो क्या महसूस कर लिया। तब उसने सुना कि जो जो पंछी के बच्चे हैं वो ज़ोर ज़ोर से चिल चिल्ला रहे हैं, चहचहा रहे हैं, तो वो क्या समझ गया कि कुछ ना कुछ चीज़ खतरा है, तो वो समझ गया। ही केम आउट, वह क्या बाहर आया, ऑफ द हॉलो, और उस खोखला से क्या बाहर आया, एंड सेड, एंड सेड और कहा, how do you dare to disturb these young fledglings. How do you dare मतलब तुमने कैसे साहस किया, डेयर मतलब साहस करना, हाउ डू यू डेयर कैसे तुमने साहस किया, टू डिस्टर्ब, डिस्टर्ब मतलब परेशान, टू डिस्टर्ब परेशान करने का, दीज यंग फ्लेजलिंग्स इन जो छोटे जो पंछियों के बच्चे हैं इनको तुमने परेशान करने का कैसे साहस किया है, मतलब उसे क्या डांटने लगा, मतलब गुस्सा दिखाने लगा, जो बांस था गुस्सा दिखाने लगा कुत्ते को। Finding no one the eagle turn round. Finding मतलब मतलब पाना, नो वन मतलब किसी को भी नहीं, वह किसी को नहीं पाया। द ईगल बाज क्या टर्न राउंड मतलब चारों तरफ घूमा, हाँ, और वो देखा वो मतलब वहाँ पे कोई नहीं है। एंड और द डॉग नोटिस, जो कुत्ता था यह नोटिस किया, यह ध्यान दिया कि मैं तो यहाँ पे हूँ पर ईगल को मैं दिख नहीं रहा हूँ। That the eagle was blind, कुत्ता नोटिस किया कि ईगल क्या है, जो बाज है ब्लाइंड है, अंधा है, मतलब उसे दिख नहीं रहा है। To make him foolish the dog said, to make him foolish मतलब उसे क्या मूर्ख बनाया जाए, फुलिश मतलब मूर्ख, मेक मतलब बनाना, टू मेक हिम फुलिश उसे क्या मूर्ख बनाया जाए। द डॉग सेड उस कुत्ते ने कहा, आई एम अ डॉग, मैं क्या डॉग हूँ, उस ईगल से बात कर रहा है, उस बांस से बात कर रहा है। I have come to see you, I have come to see you मतलब मैं तुम, मैं तुमसे क्या मिलने आया हूँ। I have come to see मतलब मैं तुमसे मिलने आया हूँ, तुम्हें देखने आया हूँ। द ईगल सेड, बाज ने कहा, I am not afraid of a dog, मैं तो ईगल बाज ने कहा मैं क्या, आई एम नॉट मैं नहीं, अफ्रेड, अफ्रेड मतलब मैं नहीं डरता, ऑफ अ डॉग मैं कुत्ते से क्या नहीं डरता हूँ।
I tell you leave this place immediately. I tell you, I tell you, eagle ने, बाज ने कहा, मैं टेल मतलब कहा, यू, आई टेल यू उस कुत्ते से कहा, I tell you leave this place immediately. Leave मतलब छोड़ दो, दिस यह प्लेस को, इस जगह को, इमीडिएटली जल्द ही, तत्काल ही ये जगह को तुम छोड़ के चले जाओ। द डॉग सेड, कुत्ते ने कहा, I have no intention, I I have no intention मतलब होता है मतलब चाह होना, एम होना, लक्ष्य होना, मतलब होना। आई हैव नो इंटेंशन, मेरा कोई ये लक्ष्य नहीं है, ऑफ हार्मिंग, हार्मिंग मतलब नुकसान पहुंचाना, यू तुम्हें, आर द यंग बर्ड्स और या जो छोटे पंछियों के बच्चे हैं उनको, मतलब न मेरा ये कोई लक्ष्य नहीं है, न तुम्हें परेशान करना, नहीं तुम, नहीं इन पंछियों के छोटे बच्चों को, मीन्स ये छोटे बच्चों को भी, मतलब मैं यहाँ पे किसी को नुकसान पहुँचाने नहीं आया हूँ। आई हैव नोटिस, मैंने नोटिस किया था, ध्यान दिया था, योर काइंड तुम्हारा, तुम, तुम्हार, तुम्हारी दयालु एंड अफेक्शनेट नेचर, अफेक्शनेट मतलब प्यारा नेचर, मतलब स्नेही नेचर, लोगों की केयर करने वाला स्वभाव, मतलब देखा है मैंने, इस वजह से क्या आ, मैं यहाँ पे आया हूँ। दैट इज़ वाई, इस कारण से, इस वजह से आई हैव कम, ये मैं यहाँ आया हूँ, टू मीट यू, तुमसे मिलने। I want to be your follower, I want मैं मैं चाहता हूँ, टू बी होना, योर तुम्हारा, फॉलोअर्स तुम्हारा मतलब तुम्हारा शिष्य बनना चाहता हूँ, तुम्हारा एक तरह से तुम तुम मतलब तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, मतलब ये कुत्ता कह रहा है। Please grant my request, please कृपया, ग्रांट मतलब ग्रांट कर दीजिए, हामी कर दीजिए, माई रिक्वेस्ट मेरी प्रार्थना को, and make me your devoted disciple. Make your मतलब बना लीजिए, मेक मतलब बना लेना, मुझे योर डिवोटेड मतलब भक्त, डिसाइपल, डिसाइपल मतलब होता है शिष्य, मतलब मुझे क्या अपना एक सच्चा भक्त मतलब एक सच्चा शिष्य बना लीजिए, उस डॉग ने कहा। The blind eagle was impressed by these words, जो अंधा बांस था इम्प्रेस्ड हो गया मतलब प्रभावित हो गया, बाय दीज वर्ड इन सब, इन शब्दों से वो क्या बहुत ही प्रभावित हो गया। मतलब जो डॉग ये सब बातें कहा कि कि तुम बहुत दयालु हो, तुम बहुत समझदार हो, आ, मुझे अपना ये शिष्य बना लीजिए, ये सब चीज़ें सुनकर क्या जो अंधा बांस था वो बहुत इम्प्रेस्ड हो गया, प्रभावित हो गया, मतलब कुत्ते की बातों को क्या वो सच जानने लगा। But he was doubtful in his mind, so he said, ही बट परंतु ही वाज डाउटफुल, डाउटफुल मतलब संदेह होना, इन हिज माइंड अपने दिमाग पर उसे क्या संदेह, संदेह भी हो रहा था। सो ही सेड, तो अतः इसलिए, अतः वह कहा, सेड कहा, well I take you, well means अच्छा, आई टेक यू मैं टेक मतलब लेना, यू मतलब लेता हूँ मतलब चुनता हूँ, एज अ डिसाइपल, डिसाइपल मतलब होता है शिष्य, ऑफ माइंड मतलब मैं अपना क्या तुम्हें शिष्य बनाता हूँ। बट परंतु द यंग फ्लेजलिंग्स जो पंछियों के छोटे बच्चे हैं, आर टेरिबली, टेरिबली मतलब भयंकर रूप से, अफ्रेड ऑफ यू तुमसे क्या वो डरते हैं। तो मैं तुम्हें अपना शिष्य बनाता हूँ परंतु जो पंछियों के छोटे बच्चे हैं वे लोग क्या भयंकर रूप से तुमसे डर रहे हैं। प्लीज़ लीव दिस प्लेस, कृपया लीव छोड़ दो, दिस प्लेस मतलब मैं बना लूँगा, बनाता हूँ तुम्हें, परंतु जो छोटे बच्चे हैं वे तुमसे डरते हैं, इस वजह से कृपया तुम ये जगह को छोड़ दो। मतलब ईगल को जो बांस था उसे भरोसा भी हो रहा था, नहीं भी हो रहा था, दोनों उसके दिमाग में चल रहा था। इस वजह से उसने कहा कि तुम ये जगह को क्या छोड़ के चले जाओ। द डॉग सेड, कुत्ते ने कहा, there is no reason to be worried. There is no reason to be worried मतलब चिंता की कोई बात नहीं है, चिंता करने का कोई बात नहीं है। वरीड मतलब चिंता करने की कोई बात नहीं है। आई हैव गिवन अप, मैंने गिवन अप मतलब त्याग कर देना, गिवन अप मतलब त्याग कर देना, मैंने त्याग कर दिया है। ईटिंग खाना, फ्लेश, फ्लेश मतलब मांस, एंड एग्स मतलब अंडे, for nearly an year, nearly मतलब निकट ही, पास में ही, हाल में ही, हाल के साल में ही मैंने क्या ये अंडे और ये मांस खाना क्या छोड़ दिया है, त्याग कर दिया है। So the eagle believed in the words of the dog. So इसलिए अतः ईगल जो बांस था, बिलीव्ड विश्वास कर लिया, इन द वर्ड्स उन शब्दों पर, ऑफ द डॉग, डॉग के शब्दों, शब्दों पर क्या विश्वास कर लिया, एक तरह से उस कुत्ते पर विश्वास कर लिया। फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स, उसी दिन से, फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स मतलब उसी दिन से, द डॉग जो कुत्ता था, यूज टू मतलब आदी हो गया, मतलब वहाँ आने लगा, टू विजिट वहाँ बार बार आने लगा, विजिट द ईगल, ईगल के पास, बाज के पास आने लगा, एवरी डे प्रतिदिन, टू कंसल्ट विचार विमर्श करने, बातचीत करने, सम कुछ स्पिरिचुअल मीन्स आध्यात्मिक, मैटर्स, मैटर्स मतलब मामले, मतलब कुछ आध्यात्मिक मामलों में बातचीत करने, उस बांस से आ, कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें सीखने के लिए क्या वो कुत्ता वहाँ आने लगा। The fledglings are not afraid of the dog. जो फ्लेजलिंग्स थे, जो पंछियों के छोटे बच्चे थे, वे वे भी क्या अब अफ्रेड, अफ्रेड ऑफ मतलब उससे डरने नहीं लगे, कुत्ते से अब डरने अब नहीं लगे। नाउ अब मतलब धीरे जब कुत्ते से जब कुत्ते से उन पंछियों का भी परिचय हो गया तो वे लोग भी उससे डरना छोड़ दिए। मतलब अब वे लोग क्या फ्रेंडली हो गए हैं, कुत्ते से डरना बंद कर दिया। नाउ मतलब अब, बिकॉज़ क्योंकि the dog did not harm them, क्योंकि जो कुत्ता था did not harm, harm मतलब नुकसान पहुंचाना, दे मतलब कुत्ता क्या उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाता था, इस वजह से चिड़िया के बच्चे भी अब डरना, अब डरते नहीं थे। So the eagle had great confidence over the dog. So अतः इसलिए ईगल क्या हैड ग्रेट कॉन्फिडेंस, ग्रेट मतलब बहुत ज़्यादा, कॉन्फिडेंस मतलब विश्वास, over the dog, over the dog मतलब कुत्ते पर, ईगल का मतलब बहुत विश्वास, विश्वास क्या बढ़ गया कुत्ते पर, मतलब वो कुत्ते पर विश्वास करने लगा। बाय द टाइम मीन्स जब तक, द डॉग जो कुत्ता था, हैड वोन, हैड वोन जीत लिया था, फुली, फुली मीन्स संपूर्ण रूप से, पूरी तरह से, द कॉन्फिडेंस उस विश्वास ऑफ ईगल मतलब वो ईगल का विश्वास संपूर्ण रूप से जीत लिया था। हाँ, देन द डॉग फिर जो dog, then the, then the dog जो फिर द डॉग जो कुत्ता था, डिड नॉट कंसील छिपा नहीं सकता था, हिज ग्रीड अपनी लालच को, एनी लॉन्ग लॉन्गर मतलब अब, अब बिल्कुल भी वह नहीं छुपा सकता था अपनी लालच को। ही न्यू वह जानता था, ही न्यू मतलब जानता था, द ईगल जो बांस वो जानता था बाज, वुड नॉट सस्पेक्ट, सस्पेक्ट मतलब होता है संदेह करना, मतलब हिम मतलब वो ईगल उस पर संदेह नहीं करेगा। इन कमिंग देयर यहाँ आने में, इन कमिंग देयर मतलब वहाँ जहाँ पे पंछियों के बच्चे रहते थे, अब जब कुत्ता आएगा तो वहाँ पे क्या ईगल क्या उस पर संदेह नहीं करेगा, क्योंकि वो तो आज को कुत्ते पर क्या संपूर्ण रूप से भरोसा था। इस वजह से अब कुत्ता यहाँ पे आए तो भी बार बार भी आए कभी भी आए तो बाज को बिल्कुल भी मतलब कि कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। सो एवरी आफ्टरनून अतः इसलिए एवरी आफ्टरनून मतलब हर दोपहर, वेन जब द बर्ड्स जब, जब जो चिड़िया थे जो पंछी थे, वेयर आउटिंग बाहर चले जाते थे, in search, in search of food भोजन की तलाश में, the dog used to come तब क्या डॉग आता था, यूज्ड टू कम मतलब वहाँ आता था, टू द ईगल ईगल के पास आता था। मतलब रोज़ रोज़ आकर कुत्ता क्या ईगल का बाज का विश्वास जीत लिया था। डॉग तो अपने लालच में ईगल से दोस्ती किया था, बाज से दोस्ती किया था। तो देखिए आगे क्या होता है। एट दैट टाइम जब वो दोपहर में आता था कुत्ता तो उसी समय एट दैट टाइम उस समय द ईगल जो बाज था वाज इन डीप स्लीप, वो क्या डीप स्लीप में थे, गहरी निद्रा में था।
जब एक दिन क्या दोपहर में कुत्ता जब आया ईगल से मिलने के बहाने तो क्या देखा कि बाज क्या है, सोया पड़ा है गहरी निद्रा में। एंड टेकिंग दैट अपॉर्चुनिटी, और क्या टेकिंग मतलब लिया, दैट अपॉर्चुनिटी इस मौके को, इस मौके को क्या उसने मतलब उस इस मौके का फ़ायदा उठाया। ही क्लाइम्ड अप, वो क्या क्लाइम्ड अप मतलब पेड़ पे चढ़ गया, अप द ट्री पेड़ पे चढ़ गया। एंड गॉबल्ड, गॉबल्ड मतलब जल्दी जल्दी क्या फ्ले फ्लेजलिंग्स को वन बाय वन मतलब गॉबल्ड मतलब जल्दी जल्दी खाने लगा, जो पंछियों के बच्चों को धीरे धीरे खाने लगा वन बाय वन, एक एक करके उन पंछियों के बच्चों को वो जल्दी जल्दी खाने लगा। गॉबल्ड मतलब जल्दी जल्दी खाना। This process continued for several day. This process मतलब ये जो ये जो काम चला, ये ये जो प्रोसेस हो रहा था, ये जो भी काम कर रहा चल रहा था, कंटिन्यू लगातार, for several day, for several day मतलब अनेक दिन, मतलब कई दिनों तक ये काम चलता रहा। डॉग आता और छोटे छोटे बच्चों को वो खा जाता था। Soon the birds found that their young fledglings were lessening. Soon जल्दी, बर्ड्स जो पंछी थे, फाउंड पाए, दैट की, देयर यंग फ्लेजलिंग जो उनके छोटे बच्चे हैं, वेयर लेसनिंग मीन्स कम हो रहे हैं, लेसनिंग मतलब कम होना, मतलब उन्होंने एक ध्यान दिया कि क्या उनके जो बच्चे हैं अब कम हो रहे हैं। आगे आगे पढ़ते हैं। डे बाय डे उन्होंने जो पंछी थे उन्होंने देखा कि उनके बच्चे क्या धीरे धीरे कम हो रहे हैं, डे बाय डे दिन प्रतिदिन उनके बच्चे कम हो रहे हैं। They suspected the dog, well they suspected means यहाँ पंछियों को कहा गया, सस्पेक्टेड मतलब संदेह किया, द डॉग मतलब उस जो कुत्ता आता था उस पर क्या डाउट किया कि शायद इसी के वजह से क्या हमारे बच्चे धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं। The dog realised his imminent danger, वो जो कुत्ता था रियलाइज्ड महसूस किया, हिज इमिनेंट, इमिनेंट मतलब करीब के खतरे को, मतलब जो पास में खतरा है उसे महसूस किया, मतलब वो समझ गया कि अब क्या पंछी भी समझ गया है कि मैं ही आता हूँ और इनके बच्चों को खा जाता हूँ, उसे भी ऐसा महसूस हो गया। So he thought of leaving the place and went away. अतः इसलिए ही थॉट वह सोचा, ऑफ लिविंग, लिविंग मतलब छोड़ देने का, द प्लेस उस जगह को छोड़ देने का सोचा, एंड वेंट अवे और दूर चले जाने का सोचा। The birds started searching for the wicked dog. पंछियों ने शुरू कर दिया सर्चिंग खोजने, खोजना, for the wicked dog, wicked मतलब बदमाश शैतान डॉग को, उस शैतान कुत्ते को खोजना शुरू कर दिया। By the time they had lost all their fledglings, तब तक क्या उन वे लोग क्या खो चुके थे, दे हैड लॉस्ट खो चुके थे, ऑल सभी, देयर फ्लेजलिंग्स अपने छोटे बच्चों को उन्होंने खो दिया था। Then they went to the blind eagle, फिर वे लोग क्या गए, they went मतलब गए, टू द ब्लाइंड ईगल उस अंधे बाज के पास गए, एंड कंप्लेंट, एंड कंप्लेंट और शिकायत की, अगेंस्ट और अगेंस्ट खिलाफ, द विकेड डॉग उस शैतान उस बदमाश कुत्ते के खिलाफ क्या शिकायत की। वे लोग उस अंधे बाज के पास गए और शिकायत की। The blind eagle was surprised to hear this. जो ब्लाइंड ईगल था, जो अंधा बाज था, वाज सरप्राइज्ड वह आश्चर्यचकित हो गया, टू हियर यह सुन के, दिस यह सुन के वो क्या आश्चर्यचकित हो गया, because the eagle was unaware of dog's ferocious activities क्योंकि ईगल नहीं जानता था, बाज नहीं जानता था, अनअवेयर मतलब असचेत होना, वो नहीं जानता था डॉग के इस खूंखार का क्रियाकलाप को वो नहीं जानता था। मतलब वो तो जानता था कि डॉग अच्छा है, वो उसका शिष्य है, मतलब अच्छी अच्छी बातें करता है, पर वो नहीं जानता था कि डॉग इतना खतरनाक है। वो क्या आश्चर्यचकित हो गया। They reached the eagle's hollow. वे लोग क्या रीच्ड ईगल्स के पास गए, ईगल का जो हॉलो था उस उसमें गए, चेक करने गए, ईगल जहाँ रहता था वहाँ पे गए। They saw the bones of young birds. They saw मतलब उन्होंने देखा, द बोन्स, बोन्स मतलब हड्डियाँ, ऑफ यंग बर्ड्स जो यंग जो पंछी थे उनके हड्डियों को उन्होंने क्या ईगल्स के हॉलो में पाया। मतलब कुत्ता क्या चालाक भी था, अपने खा खा कर हड्डियाँ क्या ईगल के घोंसले में रख देता था, बाज के घोंसले में रख देता था, इतना चालाक था। The bird suspected eagle for eating up their young fledglings. अब जो पंछी पंछी थे सस्पेक्टेड ईगल्स मतलब उसे क्या दोषी बना दिए ईगल को, सब यही मतलब सोचें जो पंछी थे सोचें कि ईगल ही है फॉर ईटिंग अप ये खा जाता है देयर यंग फ्लेजलिंग्स मतलब अप हमारे बच्चों को हम बच्चों को खा जाता है eagle. So the birds pounced अतः इस इसलिए बर्ड्स जो चिड़िया थे पाउंस्ड झपट पड़े कूद पड़े ऑन द ईगल्स उस बाज पे कूद पड़े with their with their claws and beaks अपने पंजे, क्लास मतलब होता है पंजे एंड बीक्स मतलब होता है चोंच, मतलब इन सब चीज़ों से उस पर वार करने लगे। एंड पुश्ड हिम, पुश्ड हिम मतलब धक्का देना, out of the trees hollow और उस जहाँ उस ट्रीज़ का हॉलो था जहाँ पे खोखला बना हुआ था वहाँ से उसे क्या धक्का दे दिया। The blind eagle had fallen into the ground जो अंधा बाज था हैड फॉलन वह गिर गया इनटू द ग्राउंड धरती पर क्या ज़मीन पे वो गिर गया। Thus the blind eagle paid इस प्रकार से ब्लाइंड ईगल था जो अंधा बाज था पेड भरपाई किया फॉर द ब्लाइंड फेथ मतलब अंधा विश्वास, फेथ मतलब विश्वास करना, अंधा विश्वास he had in the wicked dog जो उसने क्या एक बदमाश एक शैतान डॉग पे किया था उसकी भरपाई क्या उस अंधे बाज को देनी पड़ी। मीन्स जो अंधा बाज था उसने भरोसा दिखाया, एक अनजान आदमी पे विश्वास किया, पर उस उस कुत्ते ने क्या उस विश्वास को तोड़ दिया और इस वजह से बाज को क्या अपनी जान गंवानी पड़ी, जबकि उसमें उसका कोई भी कसूर नहीं था। बस उसका यही कसूर था क्योंकि उसने क्या एक अनजान पे विश्वास किया, एक धोखेबाज पे विश्वास किया। सो, ये स्टोरी हमें ये शिक्षा देती है कि हमें किसी पर भी आँख मूंद कर भरोसा नहीं करना चाहिए। हमेशा अपने दिमाग से काम लेना चाहिए, दिल से काम लेना चाहिए। भरोसा करना चाहिए पर ये नहीं कि पूरा अंधा भरोसा हो, आँख बंद करके भरोसा किया जाए, ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए क्योंकि सामने वाला कब क्या कर दे ये कोई भी नहीं बता सकता। तो आज की स्टोरी हमारी ख़त्म होती है। अगर स्टोरी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। Thank you.